हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी। आज भाई आप मैकेनिक्स का नेक्स्ट पार्ट करने वाले हैं और आज की वीडियो का टॉपिक है conservation of linear and angular momentum of particle. मैं आप लोगों को बता दूं, जो आज आप टॉपिक कवर करने वाले हैं प्लस जो नेक्स्ट लेक्चर में टॉपिक कवर करने वाले हैं, यहां से क्वेश्चन आने के चांसेस 101% है। चाहे आप किसी भी यूनिवर्सिटी या कॉलेज के एग्जाम दे रहे हो और यहाँ से क्वेश्चन ना आए, ऐसा अभी तक नहीं हुआ है। लगभग 101% यहाँ से क्वेश्चन आता है। तो इन टॉपिक्स को भाई बिल्कुल आराम से समझना, ठीक है। और मैं आप लोगों को बिल्कुल बेसिक से इन टॉपिक को समझाने वाला हूं। अब टॉपिक क्या है, वो है भाई conservation of linear momentum, ठीक है, conservation of linear momentum. और उसके बाद नेक्स्ट टॉपिक है Conservation Of Angular Momentum. अब ये टॉपिक स्टार्ट करने से पहले आप लोगों को बेसिक पता होना चाहिए। जो स्टूडेंट्स, जो मेरी ये सीरीज है मैकेनिक्स की, इसको स्टार्टिंग से देखते हुए आ रहा है, उसको कोई दिक्कत नहीं आने वाली। अगर अभी तक आपने ये सीरीज नहीं देखी है तो आई बटन पे क्लिक कर लो भाई, आपको पूरी कंप्लीट जो प्लेलिस्ट है वो मिल जाएगी। तो सबसे पहले भाई आपने मैकेनिक्स के बारे में पढ़ा था, उसके बाद मैकेनिक्स की तीन ब्रांचेज होती है, स्टेटिक्स, काइनेमेटिक्स और डायनेमिक्स। उसके बाद आपने रेस्ट और मोशन के बारे में पढ़ा था, फिर अपने पास फ्रेम ऑफ रेफरेंस आया था, उसके बाद न्यूटन का फर्स्ट लॉ आया था। फर्स्ट लॉ क्या बोलता था भाई कि अपने को स्टेट, किसी भी बॉडी की स्टेट चेंज करने के लिए क्या चाहिए, एक्सटर्नल फोर्स चाहिए। उसके बाद अपने पास सेकंड लॉ आया था। सेकंड लॉ बोलता था external force applied is directly proportional to rate of change of linear momentum. अब डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का साइन हटाते थे तो मेरे पास एक कांस्टेंट आता था और उस कांस्टेंट की वैल्यू मैंने क्या मान ली भाई, वन मान ली। ये फोर्स की वैल्यू आ गई किसके अकॉर्डिंग, न्यूटन के सेकंड लॉ के अकॉर्डिंग। और इसको मैं लिख सकता हूँ क्या, is equal to M A, ठीक है, ये आप लोगों को पता है। उसके बाद नेक्स्ट भाई अपने पास न्यूटन का थर्ड लॉ आया था, every action there is equal and opposite reaction. उसके बाद अपन ने वर्क के बारे में पढ़ा था, work is said to be done when applied force produce displacement. उसके बाद अपने पास एनर्जी आए थे, ठीक है। उसके बाद kinetic energy and potential energy आई थी। काइनेटिक एनर्जी क्या होती थी, energy possessed by virtue of its motion. उसके बाद अपने पास पोटेंशियल एनर्जी आई थी, energy possessed due to virtue of its position, ठीक है। उसके बाद भाई अपन ने किया था linear momentum and angular momentum. तो Linear Momentum को आप जनरली पी से डिनोट करते थे और इसकी वैल्यू होती थी भाई अपने पास P is equal to M V. उसके बाद अपन ने किया था एंगुलर मोमेंटम। एंगुलर मोमेंटम को भैया आप एल से डिनोट करते थे और एंगुलर मोमेंटम को डिफाइन करते थे, it is define as vector cross product of position vector and linear momentum. तो लिखते कैसे थे, R cross P, ये अपने पास क्या होता था, Linear momentum. अब भाई एक डेफिनेशन और है टॉर्क, क्या टॉर्क, जिसको आप क्या बोलते थे, टर्निंग इफेक्ट, टॉर्क। अब टॉर्क की डेफिनेशन क्या होती है ये और लिख लो, ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है और आज का जो टॉपिक है उसके अंदर इसका यूज होगा। तो टॉर्क जनरली होती क्या है, टॉर्क इज डिफाइंड एज, लिखो भाई जल्दी लिखो, torque is defined as vector cross product of, torque is defined as vector cross product of position vector, क्या पोजीशन वेक्टर, ठीक है, पोजीशन वेक्टर जिसको आप क्या बोलेंगे आर कैप, ठीक है, ये बोलेंगे R vector, and force, and force, ठीक है, एफ। तो जनरली टॉर्क को रिप्रेजेंट करने के लिए ये वाला सिंबल यूज करते हैं, ठीक है। अब टॉर्क होता क्या है भाई मेरे पास, टॉर्क होता है वेक्टर क्रॉस प्रोडक्ट होती है किसकी, पोजीशन वेक्टर और फोर्स की। अब according to Newton second law force की वैल्यू क्या होती है भाई, force is equal to dP by dt. तो torque is equal to R vector cross dP by dt, ठीक है। ये किसकी डेफिनेशन आ गई अपने पास, टॉर्क की, तो मैं वहां लिख देता हूं इसको। टॉर्क होता है अपने पास R cross P, sorry R cross F। अब F को आप क्या लिख सकते हैं, according to Newton second law, rate of change of linear momentum, ठीक है। ये टॉर्क की वैल्यू आ गई। तो ये बेसिक चीजें हैं जिनका आप लोगों को पता होना चाहिए। तो अब आती है भाई अपने पास जो मेन टॉपिक है वो। अब मेन टॉपिक क्या है भाई, कंजर्वेशन ऑफ Linear Momentum, ठीक है, कंजर्वेशन ऑफ Linear Momentum. अब Linear Momentum को भाई आपकी बुक के अकॉर्डिंग दो तरह से टॉपिक दे रखे हैं, conservation of linear momentum of particle, of particle, conservation of linear momentum for system of particle, for system of particle. अब पहली बात दोनों में डिफरेंस क्या है, अगर जब तक आप डिफरेंस नहीं समझोगे तो भाई आप इनके जो डेरिवेशन है उनमें कंफ्यूज रहने वाले हो, ठीक है। तो अब डिफरेंस समझाने के लिए एक बारी फिर से रिपीट करते हैं, conservation of linear momentum of particle, conservation of linear momentum for system of particle. अब यहां पर वर्ड यूज हुआ है पार्टिकल, ठीक है, क्या यूज हुआ है, पार्टिकल। तो देखो ये मेरे पास कोई कोऑर्डिनेट सिस्टम है, ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है। तो मैंने एक पार्टिकल ले लिया पी। अगर मैं सिंगल पार्टिकल की बात कर रहा हूं तो अपने पास डेरिवेशन आता है conservation of linear momentum of particle. Only and only मैं सिर्फ एक पार्टिकल के बारे में बात कर रहा हूं, ठीक है। इस सिस्टम के अंदर बहुत सारे पार्टिकल हैं, बट मेरे को किस पार्टिकल से लेना देना है, ये वाला पार्टिकल है, इसी से लेना देना है मेरे को, और किसी से कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। अब बात आती है सिस्टम ऑफ पार्टिकल क्या है। जब मैं भाई इसके अंदर जितने भी पार्टिकल प्रेजेंट है, मान के चलो ये P1 पार्टिकल है, ये P2 पार्टिकल है, अप टू PN पार्टिकल।
अगर मैं सभी का कंजर्वेशन निकालता हूं, सभी पार्टिकल का क्या निकालता हूं, कंजर्वेशन निकालता हूं, तो उसको आप बोलते हैं conservation of linear momentum for system of particle. System word का यूज हो गया, सिस्टम मतलब जितने भी पार्टिकल हैं उनका सिस्टम है, ठीक है, सिस्टम ऑफ पार्टिकल, जितने भी पार्टिकल है जब मैं उनका कंजर्वेशन निकालता हूं तो उसको आप बोलते हैं सिस्टम ऑफ पार्टिकल। और एक फोफ पार्टिकल का मतलब होता है जब मैं एक सिंगल पार्टिकल के बारे में बात करता हूँ, ठीक है। अब सेम चीज एंगुलर मोमेंटम के लिए है, क्या है एंगुलर मोमेंटम के लिए, इसके अंदर भी दो चीजें आती हैं भाई, conservation of, conservation of angular momentum, conservation of angular momentum. यहां पर भी दो वर्ड यूज करेगा, of particle and of system of particle. I think आप लोग समझ गए होंगे, ठीक है। अब बात आती है आज की वीडियो का जो टॉपिक है अपने, वो है conservation of linear momentum of particle and conservation of angular momentum of particle, ठीक है। अब ये जो ये वाला टॉपिक है conservation of linear momentum for system of particle and conservation of angular momentum for system of particle, ये अपन नेक्स्ट लेक्चर में करने वाले हैं, ठीक है। अब बात आती है, ये topic one of the most important है और यूनिवर्सिटी और, और आपके जो कॉलेज हैं उनके एग्जाम के हिसाब से ये हंड्रेड एंड वन परसेंट पूछे ही जाते हैं, ठीक है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन उठाना, जो आपका पेपर है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर वो उठाना, उसके अंदर ये टॉपिक जरूर मिलेंगे। तो हेडिंग डाल लो भाई, स्टार्टिंग करते हैं conservation of linear momentum of particle. तो आप लोगों को याद हो भाई, पिछले लेक्चर में मैंने आप लोगों को पढ़ाया था क्या, Linear Momentum कंजर्व्ड कब होता है, Linear Momentum कंजर्व्ड कब होता है, conservation of linear momentum of particle, ये हेडिंग डालो। अब पिछला लेक्चर रिवाइज करवाते हैं आप लोगों को। मैंने बोला था कोई भी बॉडी है, जैसे ये दो बॉडी थी, जब मैं सिस्टम को क्या कर देता था, आइसोलेट कर देता था, सिस्टम को क्या कर देता था, आइसोलेटेड कर देता था, आइसोलेटेड सिस्टम। अब आइसोलेटेड सिस्टम की खास बात, इस सिस्टम के ऊपर कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं लगती। अगर मैं सिस्टम को आइसोलेट कर दूं तो जो एक्सटर्नल फोर्स लग रही है वो क्या हो जाती थी, जीरो, और जो इनकी जो इंटरनल फोर्स है वो क्या हो जाती थी, कैंसिल आउट हो जाती थी। तो आप बोलते, बोल देते थे कि जो अपना Linear Momentum हो क्या हो रहा है, कंजर्व्ड हो रहा है। अब इसकी डेफिनेशन लिखवा देते हैं आप लोगों को। डेफिनेशन लिखो भाई, if the total force acting on the particle is zero, total force मतलब external force plus internal force, अगर ये जीरो हो जाए, जीरो कैसे होगी, सिस्टम आइसोलेटेड, एक्सटर्नल तो जीरो है, इंटरनल कैंसिल आउट होगी, तो टोटल फोर्स कितनी होगी, जीरो। अगर टोटल फोर्स जीरो तो Linear Momentum क्या होगा, कंजर्व्ड होगा, ठीक है। एक बार फिर से रिपीट करते हैं, ठीक है।
अपने को क्या करना है, conservation of linear momentum of particle करना है, ठीक है। कल मैंने आप लोगों को बताया था अपने पास ये कोई सिस्टम है, मैंने क्या किया, ये सर्कल बना दिया। अब सर्कल क्या था अपने पास, आइसोलेटेड सिस्टम। आइसोलेटेड सिस्टम क्या करता था, इसके ऊपर कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं लगने देता था, ठीक है। ये समझो दो बंदे हैं, एक कमरे के अंदर बंद कर दिए, बाहर से कोई नहीं आ सकता ना, तो ऐसे बोलो एक्सटर्नल फोर्स क्या है, जीरो है, ठीक है। एक्सटर्नल फोर्स क्या है, जीरो। अब जो इन दोनों की इंटरनल फोर्स होगी, क्या होगी इंटरनल फोर्स, वो क्या हो जाएगी, कैंसिल। अब टोटल फोर्स क्या होती है, क्या टोटल फोर्स, टोटल फोर्स यही तो होती है, एक्सटर्नल फोर्स यानी कि जो फोर्स बाहर से लग रही है, external force plus internal force plus internal force, इसी को तो क्या बोलते हैं, टोटल फोर्स बोलते हैं। अब देखो एक्सटर्नल फोर्स लग ही नहीं रही तो इसकी वैल्यू क्या है, जीरो, और इंटरनल फोर्स कैंसिल आउट हो रही है तो इसकी भी वैल्यू क्या है, जीरो। अगर मेरे पास जो टोटल फोर्स है, अगर मेरे पास जो टोटल फोर्स है उसकी वैल्यू जीरो आ जाती है तो मैं बोल सकता हूं मेरा Linear Momentum क्या हो रहा है, कंजर्व्ड हो रहा है, ठीक है। Linear Momentum क्या हो रहा है, कंजर्व्ड हो रहा है। अब इसकी डेफिनेशन यही है कि total force acting on a system is zero if, लिखो डेफिनेशन लिखो, इफ टोटल फोर्स, इफ मैं लिख देता हूं, ठीक है, if total force, total force acting on a system, acting on a system is zero, is zero, then we can say that then linear momentum क्या होगा भाई, linear momentum is conserved. Linear momentum क्या होगा भाई मेरे पास, Linear Momentum is conserved, ठीक है, Linear Momentum is conserved. और कंजर्व्ड को आप भाई कांस्टेंट भी बोल सकते हैं, ठीक है, कांस्टेंट भी क्या बोल कर सकते हैं, बोल सकते हैं। तो I think आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अगर अपने पास क्या, अगर अपने पास एक्सटर्नल फोर्स क्या हो, जीरो हो, और इंटरनल फोर्स कैंसिल आउट हो जाए तो दैट मींस टोटल फोर्स जो सिस्टम के ऊपर एक्ट कर रही है वो क्या है, जीरो। अगर टोटल फोर्स जीरो आ गई तो मैं बोल सकता हूँ मेरा Linear Momentum क्या हो रहा है, कंजर्व्ड हो रहा है, ठीक है। अब अपना न्यूटन का सेकंड लॉ उठा लो यहाँ से, according to Newton second law, इसका प्रूफ है भैया, आपको सारा मेंशन करके आना होता है। According to second law of Newton, according to second law of Newton, अब अपने न्यूटन भाई साहब आ गए यहाँ पर, वो क्या बोलते थे, force, external force applied is directly proportional to rate of change of linear momentum. Directly proportional का साइन हटाया के, के की वैल्यू वन, तो force is equal to dp by dt, force is equal to dp by dt. ये अपने पास क्या आ गया भाई, न्यूटन सेकंड लॉ के अकॉर्डिंग। अब ये क्या होती थी अपने पास, ये अपने पास एक्सटर्नल फोर्स होती थी, तो यहाँ पर एक्सटर्नल फोर्स क्या है, जीरो, तो dp by dt is equal to zero, dp by dt is equal to zero. आप लोगों ने डिफरेंशिएशन पढ़ा होगा भाई, क्या पढ़ा होगा, डिफरेंशिएशन।
अब मैं डिफरेंशिएशन की कुछ बातें हैं जो आप लोगों को याद दिलानी है। जब आप कांस्टेंट फंक्शन का क्या करते थे, कांस्टेंट फंक्शन का डिफरेंशिएशन करते थे। कांस्टेंट फंक्शन क्या था, सी। जब मैं कांस्टेंट फंक्शन का क्या करता था, डिफरेंशिएशन, मेरे पास क्या आता था, जीरो आता था। क्या आता था, जीरो। तो मैं बोल सकता था, क्या बोलता था, c is equal to constant. देखो c क्या है, c is equal to constant. और जब मैं कांस्टेंट फंक्शन का डिफरेंशिएशन करता था तो क्या आ रहा है, जीरो। तो यहाँ पर देखो एक फंक्शन है क्या, p, जिसका डिफरेंशिएशन क्या आ रहा है, जीरो। तो यहाँ से मैं क्या बोल सकता हूँ, जो मेरे पास p है वो क्या है, कांस्टेंट। कांस्टेंट है, इसका मतलब क्या है, कंजर्व्ड है, ठीक है। P अपने पास क्या हो गया, P अपने पास हो गया Linear Momentum. P अपने पास क्या हो गया भाई साहब, Linear Momentum, ठीक है। I think आप लोगों को समझ में आ गया होगा, ठीक है। ये भाई बिल्कुल बेसिक लेवल है, बिल्कुल बेसिक लेवल से उठा के आप लोगों को यहाँ पर लेके आया हूँ। ये अपने पास क्या है, external force according to Newton second law is equal to dp by dt. अब अपने को पता है एक्सटर्नल फोर्स क्या है, जीरो। क्यों जीरो, सिस्टम आइसोलेटेड, आइसोलेटेड का मतलब एक्सटर्नल फोर्स जीरो, तो force zero, dp by dt is equal to zero. जब आप कांस्टेंट फंक्शन का डिफरेंशिएशन करते हैं, कांस्टेंट फंक्शन का क्या करते हैं डिफरेंशिएशन, अगर वो जीरो आ जाए तो सी क्या होता है, कांस्टेंट। तो ये देखो डिफरेंशिएशन कर रहा हूँ वो क्या आ गया, जीरो। तो मैं यहाँ से बोल सकता हूँ पी मेरे पास क्या है, कांस्टेंट, और पी क्या है, Linear Momentum. अब कांस्टेंट है तो इसका मतलब क्या है, कंजर्व्ड है। यही अपने को क्या करना था, प्रूफ करना था, प्रूफ हो गया भाई। तो यहाँ पर लिख सकते हैं Linear Momentum is conserved. Line लिख लेना नीचे, Linear Momentum is conserved. जल्दी से उतारो भाई इसको, आपके पास दो मिनट है। अब अपने पास नेक्स्ट टॉपिक आता है भाई, conservation of angular momentum. Conservation of angular momentum. अब जिसको Linear Momentum समझ में आ गया, एंगुलर मोमेंटम वो निकाल देगा भाई। ये देखो मैं लिख देता हूं यहाँ पर angular momentum, A N G U L A R, angular momentum, conservation of angular momentum of particle, of particle. अब है क्या भाई एंगुलर मोमेंटम कंजर्व्ड कब होगा, तो यहाँ पर डेफिनेशन लिखते हैं, व्हेन लिखो, डेफिनेशन लिखो, if the total torque, उसमें क्या था, if the total torque acting on a system, acting on a system is zero, is zero, then angular Momentum, angular momentum is conserved, is conserved. Conserved बोल दो या क्या बोल दो, कांस्टेंट बोल दो, ठीक है। क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा। Linear Momentum के, Linear Momentum में क्या था, जब मेरे पास टोटल फोर्स की वैल्यू जीरो आती थी तो Linear Momentum कंजर्व होता था। जब मेरे पास टोटल टॉर्क की वैल्यू क्या आ गई, जीरो आ गई, तो एंगुलर मोमेंटम कंजर्व होगा, ठीक है। डेफिनेशन करना, याद करना बिल्कुल आसान। एंगुलर मोमेंटम में टॉर्क होता है, जब total torque zero angular momentum conserved, जब टोटल फोर्स जीरो तो अपने पास क्या होगा, Linear Momentum कंजर्व होगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या बोल रहा है भाई, जब सिस्टम के ऊपर जो टॉर्क एक्ट कर रही है अगर वो मेरे पास क्या आ जाए, जीरो आ जाए, तो मैं बोल सकता हूं मेरे पास जो एंगुलर मोमेंटम है वो क्या होगा, कंजर्व्ड होगा, ठीक है। तो यहां से देखो भाई, मेरे पास एंगुलर मोमेंटम को आप डिनोट करते हैं किससे, एल से। किससे डिनोट करते हैं, एल से। ये इसका मैं जनरली प्रूफ कर रहा हूं भाई, आप लोगों को ये करके आना होता है, ठीक है, पेपर में ये इसका प्रूफ है, बिल्कुल आसान है यार। लीन, एंगुलर मोमेंटम की वैल्यू क्या होती है, it is defined as vector cross product of R vector cross P. याद करने के लिए मैंने क्या बोला था, Linear Momentum के मोमेंट को क्या बोलते हैं, एंगुलर मोमेंटम। अब क्या करो, डिफ्रेंशिएट कर दो भाई दोनों साइड, ठीक है, डिफ्रेंशिएट कर दो दोनों side with respect to T, ठीक है। डिफ्रेंशिएट करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा D L by D T is equal to D L by D T किसके बराबर आ रहा है भाई, D L by D T आ रहा है मेरे पास, D by D T R cross P, R cross P. तो आप लोगों को डिफ्रेंशिएशन का रूल याद होगा क्या, अगर नहीं याद मैं आप लोगों को बता देता हूँ। डिफ्रेंशिएशन ऑफ, अगर अपने को दो फंक्शन का डिफ्रेंशिएशन करना हो, ठीक है, दो फंक्शन, एक को मैं फर्स्ट मानता था, एक को सेकंड, और u into we rule लगा देता था। बोलो क्या आएगा, first function as it is differentiation of second, ठीक है, plus second as it is differentiation of first. ये अपने पास क्या होता था भाई, ये अपने पास रूल होता था किसके लिए, डिफ्रेंशिएशन के लिए। तो यहाँ पर लगाओ भाई, ये फर्स्ट फंक्शन हो गया मेरे पास, ये क्या हो गया सेकंड फंक्शन। तो क्या होगा, first function as it is differentiation of second, first function as it is differentiation of second plus second function as it is differentiation of second function as it is differentiation of first, differentiation of first. वाह, समझ में आ रहा है भाई आप लोगों को। जस्ट मैंने क्या किया है, u into v rule apply किया है। First function as it is लिखा, differentiation of second plus second as it is लिखा, डिफरेंशिएशन ऑफ फर्स्ट। तो एक चीज आप लोगों को मैं याद दिला देता हूं, अपने पास आर क्या होता था, डिस्प्लेसमेंट, आर क्या होता था, डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। जब मैं डिस्प्लेसमेंट का एक बारी डेरिवेटिव करता था, rate of change of displacement, rate of change of displacement, उसको आप क्या बोलते थे, velocity. Rate of change of displacement इसको क्या बोलते थे, वेलोसिटी बोलते थे, ठीक है। तो देखो आर दिखाई दे रहा होगा, मैं इसको थोड़ा ऊपर लिख देता हूँ, ठीक है, एक बार दोबारा बोलूं, R cross D P by D T plus P as it is cross D R by D T. अब अपने को पता है भाई D R by D T क्या है, वेलोसिटी है, तो मैं इसकी जगह वेलोसिटी पुट करने वाला हूँ, R cross D P by D T plus P cross V, ठीक है। <clears throat> P मेरे पास क्या है, Linear Momentum, P की वैल्यू क्या है, एम वी, तो P की जगह मैं रख रहा हूँ भाई एम वी, P की जगह क्या रख रहा हूँ, एम वी। और आप लोगों को पता है जब आप वेक्टर क्रॉस प्रोडक्ट करते हैं और दो सिमिलर वेक्टर की क्रॉस प्रोडक्ट क्या होती है, जीरो होती है। तो यहाँ पर देखो v क्रॉस v, तो मैं लिख सकता हूँ यहाँ से m v cross v क्या हो जाएगा भाई, जीरो हो जाएगा, m v cross v क्या हो जाएगा, जीरो। तो यहाँ से मेरे पास d L by D T, D L by D T क्या आ गया, देखो ये टर्म तो पूरी क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी, ये टर्म तो क्या हो जाएगी पूरी जीरो, तो ये बच गई R cross D P by D T, R cross D P by D T. अब देखो भाई साहब, according to Newton law, according to Newton second law, force की वैल्यू क्या होती है, D P by D T. तो ये देखो टॉर्क आ गया मेरे पास, क्या आ गया, टॉर्क। अब टॉर्क क्या आ गया, R cross R cross D P by D T, इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, इसको मैं लिख सकता हूँ भाई टॉर्क, ठीक है। आप लोगों को मैंने पहले बता दिया था, इसको क्या लिख सकता हूँ, टॉर्क, या यहाँ से देख लो according to second law, D F by D T क्या होता है, फोर्स। तो इसकी जगह पे मैं फोर्स रखने वाला हूँ, फोर्स रखेंगे तो ये मेरे पास आ जाएगा आर क्रॉस, ये मेरे पास क्या आ गया, फोर्स। और आर क्रॉस एफ मेरे पास क्या होता है, torque. Torque is define as क्या, vector cross product of position vector and force. तो D L by D T, D L by D T is equal to torque, D L by D T is equal to torque, ठीक है भाई, D L by D T is equal to torque. अब नेक्स्ट स्टेप क्या है, तो मेरे पास D L by D T यानी कि rate of change of angular momentum is equal to torque. और स्टार्टिंग में बोला है भाई मैंने डेफिनेशन में, एंगुलर मोमेंटम कंजर्व्ड कब होगा, जब सिस्टम के ऊपर जो टोटल टॉर्क एक्ट कर रही है वो क्या हो, टोटल टॉर्क एक्ट कर रही है वो क्या हो, जीरो। तो मैं टॉर्क को क्या मान लेता हूँ, जीरो। क्यों, क्योंकि एंगुलर मोमेंटम क्या है, कंजर्व्ड है, टॉर्क की वैल्यू जीरो, तो D L by D T क्या हो जाएगा, जीरो, ठीक है। सेम रूल, कांस्टेंट फंक्शन का डिफरेंशिएशन करते हैं, कांस्टेंट फंक्शन का क्या करते हैं, डिफरेंशिएशन, तो मेरे पास क्या आता है भाई साहब, जीरो आता है। ये देखो इसका डिफरेंशिएशन क्या आ रहा है, जीरो। तो मैं यहाँ से मान सकता हूँ भाई मेरे पास जो एल है वो क्या है, कांस्टेंट है, या एल क्या है, कंजर्व्ड है। तो ये मेरे पास प्रूफ हो गया भाई किसका, conservation of angular momentum of a particle, ठीक है। जब मैं एक सिंगल पार्टिकल के बारे में बात करता हूं तो मेरे पास प्रूफ ये आता है। तो भाई पेपर के अंदर आप लोगों को घुमा देगा, क्या घुमा देगा, आप लोग रट्टा मार के जाओगे कि भाई मैंने कंजर्वेशन ऑफ Linear Momentum कर लिया, कंजर्वेशन ऑफ Angular Momentum कर लिया, वो आपके साथ खेल खेलेगा, वहां पर बोल देगा डेरिवेशन करो conservation of linear momentum of a particle. अब स्टूडेंट क्या करेंगे मैं आपको बताता हूँ, मेरे साथ ऐसा हुआ है भाई, मैंने भी ऐसा किया था तभी आपको बता रहा हूँ। रट्टा मार के जाएंगे कंजर्वेशन ऑफ Angular Momentum, ठीक है। अब वो ये नहीं देखने वाले यहाँ पर क्या लिखा है, ऑफ अ पार्टिकल लिखा है या फॉर सिस्टम ऑफ पार्टिकल लिखा है, ठीक है, सिस्टम ऑफ पार्टिकल लिखा है। वो भाई साहब क्या करने वाले हैं, उनको याद है, ठीक है, वो रट्टा मार के जाएंगे, कोई लेना देना नहीं है उनको, चाहे ऑफ पार्टिकल लिखा हो या सिस्टम ऑफ पार्टिकल लिखा हो। वो क्या करेंगे, जो उनको याद है वही चेप देंगे जब उनको कंजर्वेशन ऑफ Angular Momentum लिखा दिखाई देगा। फिर बाद में कहेंगे भाई मैं तो पेपर करके आया था, मेरी री आ गई, ठीक है। तो बात होती है समझने की, ये समझ के करना, कैसे समझ के करना, conservation of linear momentum of a particle given हो, conservation of angular momentum of a particle given हो, तो आपको ये वाले डेरिवेशन करने हैं, ठीक है। क्या करने हैं, ये वाले डेरिवेशन करने हैं। अगर आपको कंजर्वेशन ऑफ Linear Momentum या conservation of angular momentum for a system of particle given हो, तो उसके लिए जो डेरिवेशन करने हैं ना, वो मैं आपको नेक्स्ट लेक्चर में बताने वाला हूँ, ठीक है। अब क्या करें, रिवीजन कर लेते हैं एक बारी। तो कंजर्वेशन ऑफ Linear Momentum, अब भाई साथ साथ बोलना, ठीक है, मैंने बहुत बोल लिया, अब आपकी टर्न है, जल्दी से रिवाइज करवा दो। Conservation of linear momentum, linear momentum conserved कब होगा भाई, अगर सिंपल भाषा में बात करें, system isolated, system isolated, if system is isolated that means no external force is acting on the system। अगर external force act नहीं कर रही तो internal force क्या हो रही है, internal force cancel out and we can say that linear momentum is conserved। Simple भाषा में, simple definition, if total force, total force मतलब external और internal, if total force acting on a system is zero, अगर अपने पास टोटल फोर्स क्या हो, जीरो हो, टोटल फोर्स जीरो हो गई तो आप बोल सकते हैं जो अपना Linear Momentum है वो क्या है, कंजर्व्ड है। तो यहाँ से फोर्स की वैल्यू क्या होगी, जीरो, तो dp by D T is equal to zero, तो p is equal to constant, p constant, तो आप बोल सकते हैं Linear Momentum is conserved. अब बात आती है एंगुलर मोमेंटम की। एंगुलर मोमेंटम कंजर्व्ड कब होगा, जब टोटल टॉर्क की वैल्यू क्या आ जाए, टोटल टॉर्क की वैल्यू मेरे पास जीरो आ जाए, तो मैं बोल सकता हूं जो मेरा एंगुलर मोमेंटम है वो क्या हो रहा है, कंजर्व्ड हो रहा है, ठीक है। अब इसका प्रूफ कैसे करना है, अपने को पता है भाई क्या Linear Momentum मेरे पास क्या होता है, सॉरी एंगुलर मोमेंटम मेरे पास क्या होता है, R cross P. Angular momentum डेफिनेशन बोलो, angular momentum is defined as vector cross product of position vector and linear momentum. अब ये अपने को पता है, डिफरेंशिएट मारा with respect to t. Differentiate करने के लिए अपन ने रूल यूज किया u into v, d L by d t, दोनों साइड कर रहे हैं, ठीक है, d L by d t. तो d by d t ये टर्म लिखी, इसको फर्स्ट फंक्शन मानना, इसको second function. First function as it is differentiation of second plus different second function as it is differentiation of first. अब अपने को पता है d r by d t यानी कि rate of change of displacement, जिसको आप क्या बोलते हैं, वेलोसिटी, ठीक है। Linear Momentum की वैल्यू पता है अपने को mv। जब दो सेम वेक्टर की क्रॉस प्रोडक्ट होती है तो वो क्या आती है भाई, अपने पास जीरो आती है। तो यहां से क्या बचा, d L by d t क्या हो गया, d L by d t is equal to r cross d p by d t. भाई सारा दिन हो गया बोल दे, आज गला खराब हो गया। D L by D T is equal to R cross D P by D T. तो यहाँ से D P by D T according to second law क्या आ गया, फोर्स। तो मैं इसको लिख सकता हूँ टॉर्क, और अपने को पता है एंगुलर मोमेंटम कंजर्व्ड कब होता है, जब सिस्टम के ऊपर जो टॉर्क एक्ट कर रही है या जो टोटल टॉर्क एक्ट कर रही है उसकी वैल्यू क्या होनी चाहिए, जीरो होनी चाहिए। जब टोटल टॉर्क की वैल्यू जीरो तो मैं बोल सकता हूँ rate of change of angular momentum is equal to zero. तो एल क्या हो जाएगा, कांस्टेंट, और एल अपने पास क्या है भाई, एल से अपन शो करते हैं एंगुलर मोमेंटम को। तो ये मेरे पास क्या था भाई, प्रूफ था, ठीक है। अब भाई कई स्टूडेंट्स को लग रहा होगा मैं लाइव क्लास ले रहा हूँ, तो आपको बता दूं ये क्लासेस लाइव नहीं चल रही है, मैं एक दिन पहले रिकॉर्ड करके यूट्यूब पे डाल देता हूँ, ठीक है, फिर उसको प्रीमियर करके छोड़ देता हूँ। उससे क्या होता है कि भाई ये सरदर्दी नहीं रहती, नौ बज गए, नौ बजे क्लास अपलोड करनी है जाके, ठीक है। अगर एग्जैक्ट टाइम पे आप लोगों के लिए क्लास अपलोड करें तो उससे क्या होगा, कई बारी नेटवर्क की प्रॉब्लम होती है, गांव में है भाई, गांव में ऐसा ही होता है, कई बारी रेंज होती है, कई बारी रेंज नहीं होती। तो मैं पहले से अपलोड करके उसका टाइम सेट करके छोड़ देता हूँ। और आपको पता है नौ बजे आपकी मैकेनिक्स की क्लास है, दस बजे मैथ की है, ग्यारह बजे केमिस्ट्री की है, ठीक है। तो उस हिसाब से मैं पहले ही वीडियो अपलोड करके छोड़ देता हूँ, आधा घंटा पहले आपको नोटिफिकेशन मिल जाता है अगर मैं प्रीमियर करता हूँ, और उसके बाद एग्जैक्ट टाइम पे आप लोगों की क्लास स्टार्ट हो जाती है, ठीक है। ये मेरा शेड्यूल रहता है। और आज बात करें तो मैंने सात से आठ वीडियो बना दी, तो गला बिल्कुल ख़राब हो चुका है। उसके अलावा ट्यूशन पे स्टूडेंट आते हैं, उनको भी पढ़ाना होता है दो चार घंटे, तो आज अब और वीडियो नहीं बनाने वाला, ठीक है। Thanks for watching creative study AK. और भाई आपको जो नेक्स्ट लेक्चर है ना वो भी ज़रूर से ज़रूर देखना है, क्योंकि इस लेक्चर से प्लस उस लेक्चर से आप लोगों का जो क्वेश्चन है वो हंड्रेड एंड वन परसेंट आता है, ठीक है। अब आप लोगों की इसके बाद क्लास होगी दस बजे अलजेब्रा की, ठीक है। उसके बाद जो नेक्स्ट क्लास होगी आप लोगों की वो होगी केमिस्ट्री की। Again thanks for watching creative study AK. और हाँ भाई नेक्स्ट क्लास देखो और एंजॉय करो।